आसिम रियाज जो इन दिनों बहुत बड़े नाम आ चुके हैं यानि कि मार्केट में बहुत बड़ा नाम हो चुका है ऐसे में मैं आपको बताना चाहूंगी कि बिग बोस सीजन 13 के बाद उन्होंने दो गाने किये तू ख्याल रखिया कर और तू कल्ला सोड़ा नहीं आये जानते हैं कि सोशल मीडिया पे कौन से गाने ने मारी है बाजी यानि कि कौन से गाना हुआ है सूपर हिट नवश्कार दोस्तों मैं हुकाजे सिंग और आप देख रहा है बिग हेडलाइन्स दोस्तों अगर हम बात करें आसिम रियाज और हीमानशी खुराना की तो बिग बॉस सीजन 13 में ये एक बहुत स्ट्रॉंगेस्ट कपल माने जाते थे बिग बॉस सीजन 13 खतम हुआ उसके बाद भी इन दोनों की जो अफ़ाय है यानि की चर्चाय है रिलेशनशिप्स है ये गिरती समलती हुई नजर आए ऐसे में आपको बताना चाहूंगी कि बिग बॉस सीजन 13 के बाद इन्होंने साथ में दो म्यूजिक अलबम किया और दोनों ही काफी सूपर डूपर हिट सावित हुए पहला इनका म्यूजिक अलबम के अगर हम बात गई तो इनका पहला म्यूजिक अलबम आया था तो कल्ला सोडा नहीं जो की काफी जादा सूपर डूपर हिट सावित हुआ और उसी के बाद इनका दूसरा गाना आया तो ख्यान रखिया कर दोनों की ही शूटिंग पंजाब के चंदीगण में की गई थी और दोनों ही सौंग काफी प्यारे और काफी इंट्रेस्टिंग है इन दोन 5.5 करोड विव इस गाने को मिला है जो की भुला दूंगा यानि कि हमारे सिदनास का गाना तो उसको भी पीछे छोड़ दिया है तो कल्ला सोडा नहीं सौंग जो है बहुत जादा सूपर डूपर हिट हुआ था अगर हम बात करें इनके दूसरे गाने की तो इनके गाने को आए हुए अभी तीन चार दिन भी नहीं हुए लेकिन 67 लाक्स विव जो है इनोंने सोचल मीडिया पर हैंडल कर लिया यानि कि सोचल मीडिया पर हासिल कर लिया है वेल ऐसे में मैं आपको बताना चाहूंगी कि इन दोनों में से तू कल्ला सोड़ा नहीं सौंग अभी तक इन दोनों में से आने वाले टाइम पे कौन सा गाना बाजी मारता है तो दोस्तों कमेंट सेक्षन में आप हमें कमेंट करके बताइए कि दोनों गालों में से आपको कौन सा पसंदे तू खयाल रखे अकर या फिर तू कल्ला सोड़ा नहीं और अगर अभी तक आपने हमाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहें तो हमारे पेज को लाइक करें थैंगी सो मच